आप सब दोस्तों तो दोस्तों थैंक्स यार 500 subscribers बहुत ही ज्यादा होते हैं सच में दोस्त मतलब हमारा एक एम धा 500 subscribers पाना और वह सेम को पाने में आपने हमारी बहुत मदद की तो आप जो लोगों की सपोर्ट है, आप लोगों ने जो सपोर्ट दिखाया मुझे, उसके लिए बहुत ही ज्यादा शुक्रिया बोलना चाहूंगा आप लोगों को, अब आप 500 लोग आपका वीडियो देख रहे हैं, कितना खुशी की बात है, तो थैंक्स आप लोगों ने मैं आखरी बार में आप लोगों को, मेरा मतलब दिल इतना खुश है आज, आप लोगों का प्यार दिक्के, आप लोगों का सब्स्क्रिप्शन देखके, आपको मैं बया नहीं कर सकता हूँ, फिर कुछ लोगों ने मुझे फिर mail भी किया, कि या आप वीडियो बनाओं, कि आप लोग हमारे वीडियो देखना चाहते हो आपके अंदर में मन है देखने का वीडियो अवे तो लगा कि हम इतना खराब बना रहे हैं कि कोई देखना नहीं चाहता स्टार्टिंग में सच में ऐसा ही फिलिंग आता है जब आप देखो कि आपके बहुत कम सब्सक्राइब अबर हैं मगर हाँ स्टार्ट हमारा लग अचा था क्योंकि पहले वीडियो में हमारे अट-least 20 ए 30 सब्सक्राइबर आ चुके थे तो फिर से आगरी बार थैंक्स बोल देता हूं इस वीडियो में तो दोस्तों बिना और ज्यादा मतलब थैंक्यू बोले मैं सिधा टॉपिक पया जाता हूं तो अब टॉपिक क्या है आप लोग सोचे होगे यार आज जरूर यह कुछ फणी बात बुलेगा या फिर कुछ serious matter बुलेगा नहीं दोस्तों हो आज ना तो कुछ फणी बात होगा नाहीं कुछ serious बात होगा आजका बात बहुत जादा simple है और हां थोड़ा स आप लोगों के लिए एक inspiration भी रहेगा, तो क्या है वो बात, तो दोस्तों, बात यह है कि Cool Mind Tech के बारे में आप सब जानते होंगे, और in fact most of you जो है, वो लोग subscriber होंगे Cool Mind Tech के, तो Cool Mind Tech जो है, आप उसके बारे में क्या जानते हैं, तो normally हम इतना कुछ जानते नहीं थे, जब हमने उनका motivational video देखा, जब उन्होंने 10,000K अपना complete किया, तब हमें पता चला कि उनका success story क्या था, उन्होंने अपने life में, अपने ये YouTube कारियर में, कितना उन्होंने problems face किया, और उस problems से उन्होंने कैसे निप्टे वो, तो क्या था उनका success story, तो start करते हैं दोस्तों, तो दोस्तों सबसे पहले बात है 2011 की, Cool Mind Tech के present owner, Naveen भाई, उन्होंने 2011 में अपना पहला channel बनाया, उस channel में उन्होंने 10,000 subscribers gain किया, 10,000, मगर दुख की बात है दोस्तों, उनका monetization स्टार्ट नहीं हुआ, उस तरह में कुछ rules से लग होंगे, उस तरह में तक तो हम YouTube के आत हम जानते भी नही तो वो से बात को अलग छोड़ते हैं, तो अब आज की बात पर आते हैं, उस टाइम में 10,000 subscribers, monetization स्टार्ट नहीं हुआ, फिर भी उन्होंने हार नहीं माना, आज कल तो आप देख सबते हो, किसी का 1,000 subscribers नहीं होता है, और monetization स्टार्ट नहीं होता है, तो वो यार पुरा होके बैठ जाता है, मगर फिर भी, कूल माइंटे के उन्हों, नवीन भाई ने 10,000 subscribers में भी जब monetization स्टार्ट नहीं हुआ, वो हार नहीं माले, वो वीडियो बनाते रहे, मगर क्या करें, जो लख खराब हो सकता है, तो क्या करें, YouTube ने उनका चैनल ही बंद कर दिया, चैनल termination के बाद उन्होंने क्या किया, obviously अगर आपके 10,000 subscribers होंगे और आपका चैनल terminate हो जाएगा, तो आप बहुत ही जाता depression में चले जाओगे, ये एक common बात है, मगर नहीं, हमारे नवीन भाई, जैसा कि उनका नाम है, cool mind tech channel के owner, उनका mind भी cool था, उन्होंने ज्यादा अपने दि उनके subscribers जो थे, उनके मेहनत और उनके experience की वज़े से बढ़ने लगे, बढ़ने के साथ क्या हुआ, बढ़ने के साथ साथ, आज उनके पास में monetization unable हो चुका है, और जो YouTube, उनका channel terminate कर चुका था, उस YouTube नहीं आज उनके channel को पैसा भेजना से चार्ट कर दिया है, तो दोस्तों आप देख सकते कि किस तर है, किस तर है एक ऐसा इंसान जो इतना मेहनत किया और उसका channel terminate हो गया, वो हार नहीं मानता है, और हार नहीं मानके, वो life में इतना achieve कर लेता है, तो दोस्तों, यही थी success story, Cool Mind Tech channel के owner, नवीन भाई की, तो मुझे लगता है कि आप सब इससे जरूर inspired हुए होंगे, और जितने भी हमारे YouTube channel के owners भाई हैं और बहन हैं, तो वो लोग भी इससे inspired हुए होंगे, और जिनका channel ऐसे terminate हुआ होगा, वो बिना हार माने, बिना यह सोचे कि हम depression में चले जाएंगे, वो और एक नया channel खोल के एक नई शुरुवात करें, तो दोस्तों, अगर आप ये वीडियो दिखाना चाहते हैं, उनको भी आप life में inspired करना चाहते हैं, ये बस एक YouTube story नहीं है दोस्तों, ये जो story है, ये life पे भी apply होता है, तो आज शुरुआ है, तो आज बहुत खुशी की बात है कि cold mind tech की family पहुँच की है, 10,000 subscriber के उपर, तो आज इतना खुशी हो रही है, आप पूछिए मत तो दिल से शुरिया करना जाओंगा, आप सब का प्यार है, उसी वज़े से जो आज 10,000 subscriber कम्प्लीट हो गए, तो आज किस वीडियो में आपसे बताओंगा, कि आज 0 subscriber से लेकर 10,000 subscriber तक मेरा सफर कैसे रहा किस तरह से मैंने content upload किये, किस तरह से मैंने शुरुआत की, और आस्ते में मेरे को क्या-क्या feel हुआ, यह शायद मिसलिये बतारों दोस्तों, ताकि अगर आपके साथ भी ऐसा होता है, तो आप थोड़े से motivate हो जाएंगे, सब बात करते हैं, आज से 7 महीने पहले कि जब मैंने YouTube चैनल पे वीडियोस डालना स्टार्ट की थी, अगर मैं बात करूँ दोस्तों अपनी YouTube पे, तो मैं साल 2011 से YouTube पे हूँ, यह बहुत पुरान, तो आप यह सोचने होगे कि साल 2011 में इसमें अगर YouTube जोइन कर लिया था, तो उस ताइम पे ही चैनल खोन लिया होता, तो आज यह बहुत दूर होता, बिल्कुल सही बात है, तेकि दोस्तों उस टाइम भी मेला चैनल था, जिसके बारे मैं आपके साथ में ज्यादा शेयर नहीं करना चाहूँगा भी, क्योंकि वीडियो जो है बहुत लंबी हो जाईगी, गाइस मैं बात करूँ, कूल माइंड टेक की तो 20 सब्तमबर 2017 को मैंने फर्स वीडियो अपलोड की थी, और उस वीडियो को अपलोड करते टाइम यार आपको में सही बता दूँ दोस्ता है, मिरको इतना याँ